हेलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे एक और क्लेश ओफ क्लेंज के वीडियो में तो इस वीडियो में मैं आपको एक हीलर की जो टूप है उसकी स्टोरी बताने वाला हूँ तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब जरूर कीजेगा चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं सो गईस एक दिन एक टाइम था जब सारे वीलेजर्स और टूप्स जो छे क्लैश उफ क्लैंस के वो सब बात कर रहे थे कि हम बहुत टाइम से थ्री स्टार कोई बेज नहीं कर पा रहे तो हमें कोई नया टूप ऐसा लाना चाहिए जो कि हमें हेल्प करें थ्री स्टार लाने में तो फिर वीजर्स ने बोला कि हम में जो हीलंग स्पयल यूज कर रहे है वह हील्इंग स्पैल तो बहुत ही कम है जब भी हीलंग स्पयल करते हैं थो थोड़ा हील होने के बाद फिर सारे टूप्स तो मर जाते हैं क्यों ना ऐसा कोई टूप बना है जो कि हमें continuous heal करता रहे तो barbarian ने बोला हाँ बहिए ऐसा कोई टूप बनाते हैं जो कि हमारे सारे टूप्स जो battle में attack करते हैं वो सबी को heal करता रहे और फिर हम battle जीत जाए और three star भी ले आए तो फिर barbarian और wizard दोनों सोचते हैं कि चलो laboratory में जाते हैं और वहाँ पर कुछ troops बना कर research करते हैं तो फिर वो laboratory में जाते हैं और सोचते हैं कि कैसा troop हमें बनाना चाहिए तो barbarian बोलता है कि क्योंग हम ऐसा troop बनाएं जो कि flying हो यानि कि air type हो और वो सारे ground type जो troops है वो सभी को heal करता रहे तो फिर wizard ने बोला कि हाँ यही troop बनाते हैं फिर barbarian बोला कि क्योंग हम archer को healing spell के साथ mix कर दे और उसमें air troop बनाने के लिए baby dragon को भी डाल दे और यह सारे troop को mix करके हम कुछ troop बनाने का try करते हैं देखते हैं क्या यह कोई troop बनेगा या क्या यह हमें help करेगा कि नहीं करेगा तो फिर यह तीनों को एक साथ laboratory में research के लिए रखता है barbarian और wizard और फिर एक दिन के लिए देखते हैं कि क्या कोई हमें troop अच्छा सा मिलेगा की नहीं मिलेगा तो एक दिन के बाद जब laboratory में research खतम हो जाती है उसके बाद वो laboratory में से healer बार आती है और वहाँ पर एक giant होता है जो इसकी life थोड़ी सी कम होती है healer उसे heal कर देती है तो यह देखके सारे troops जो होते है वो बहुत खूश हो जाते है और यह देखकर सब लोग बहुत खूश हो जाते है हमने एक ऐसा troop बना दिया जो कि सारे troops को heal करता है जो कि बहुत मज़ेदार है ऐर troop भी है तो यह थी एक healer की story I hope कि आपको यह story बहुत ही पसंद आई होगी तो guys इसे ज्यादा से ज्यादा अपने friends के साथ share करिए और साथ ही साथ इस वीडियो को like करने के साथ चैनल को जरूर सा subscribe करें और bell icon प्रेस कर दीजे ताकि और ज्यादा stories और videos clash of clans के आप देख सको तो मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye guys thanks for watching this video